भारतीय चुनाव आयोग ने विधानसभा चुनाव के पहले चरण के लिए अधिसूचना जारी कर दी है। 18 सितंबर को होने वाले पहले चरण के मतदान में 24 सीटों पर वोटिंग की जाएगी। इसमें 16 सीटें Kashmir घाटी की हैं, जबकि 8 सीटें Jammu इलाके की हैं। एक या दो दिन में पार्टी अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर सकती है। चुनाव आयोग की अधिसूचना के अनुसार उम्मीदवार इन सीट्स के लिए 27 अगस्त तक नामांकन पत्र दाखिल कर सकते हैं, जबकि नामांकन पत्रों की जांच 28 अगस्त को की जाएगी। चुनाव आयोग ने नाम वापस लेने की अंतिम तिथि 30 अगस्त तय की है। Election Commission ऑफ इंडिया की अधिसूचना से पहले Jammu Kashmir के उपराज्यपाल ने एक अलग अधिसूचना जारी कर इन 24 निर्वाचन क्षेत्रों के मतदाताओं से representation of the people act 1951 के प्रावधानों के अनुसार Jammu Kashmir विधानसभा के सदस्यों का चुनाव करने का आह्वान किया था। केंद्र शासित प्रदेश में चुनाव तीन चरणों में होंगे। दूसरा चरण 25 सितंबर को होगा, जिसमें 26 सीटों के लिए मतदान किए जाएंगे और तीसरा व अंतिम चरण 1 अक्टूबर को होगा, जिसमें 40 सीटों के लिए मतदान होंगे। आपको बता दें कि Jammu Kashmir में 2014 के 10 साल के बाद विधानसभा चुनाव होंगे। 2014 में पीडीपी और भाजपा ने गठबंधन सरकार बनाई थी, जो 19 जून 2018 तक चली, जब भाजपा ने पीडीपी से समर्थन वापस ले लिया। उस समय महबूबा मुफ्ती Jammu Kashmir की मुख्यमंत्री थी और Jammu Kashmir में राज्यपाल द्वारा प्रशासित राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया था। 5 अगस्त 2019 को भाजपा सरकार ने अनुच्छेद 370 को निरस्त कर दिया और राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित कर दिया। तब से यूटी प्रशासन एलजी और उनके सलाहकार के हाथों में है।